दोस्तों, आज के दिन हम बात करेंगे निफ्टी और बैंक निफ्टी के लेवल्स। दोस्तों, आज मंथली एक्सपायरी भी है, लास्ट है जुलाई सीरीज़ का। तो आज देखते हैं कैसे सेटअप बनता है, आपको बाय करना चाहिए कि सेल करना चाहिए। दोस्तों, कल के दिन बहुत बड़ा इवेंट था, कल के दिन फेड मीट था, ठीक है। एफ ओ एम सी मीटिंग में फेड ने 0.75 बेसिस पॉइंट इतना रेट हाइक किया है, जो मार्केट एक्सपेक्ट भी कर रहा था 75 बेसिस पॉइंट का। तो इसीलिए कल डाउ आप देखेंगे तो 450 पॉइंट्स प्लस जाके बंद हुआ है, ठीक है। अभी फ्लैट ट्रेड कर रहा है यूएस फ्यूचर्स। और एस जी एक्स की बात करें तो 100 पॉइंट्स प्लस दिख रहा होगा। ये कल नाइट में आप देखते हैं तो 160 पॉइंट्स भी प्लस था, तो अभी फ्लैट हुआ है थोड़ा सा, थोड़ी ऊपर से थोड़ी सेलिंग आई है। तो दोस्तों, आज गैप अप ओपनिंग की बहुत पॉसिबिलिटीज़ है। मार्केट 16,750 से लेकर 16,800 ये रेंज में गैप अप हो सकता है। और आपको बाई पोजीशन तभी बनाना जब 16,800 के ऊपर सस्टेन करता है market five to ten minutes, then आपको बाई करना है। टारगेट्स रहेंगे 16,850, 16,900 और लास्ट टारगेट रहेगा 17,000। ये इंट्राडे टारगेट्स है दोस्तों, आज के दिन ही पॉसिबिलिटीज़ है। तो कॉल ऑप्शन में जो चीप रहेगा 16,800 का, तो उसमें आप एक दो लॉट में काम कर सकते हो निफ्टी के। ये सेटअप है, 16,800 के ऊपर सस्टेन करेगा तो आपको बाय करना है नेक्स्ट 50 टू 100 पॉइंट्स के टारगेट्स के लिए। ये आपका हुआ निफ्टी का सेटअप। और स्टॉप लॉस आप लगाएंगे डे स्लो, यानी कि लेट से आप मॉर्निंग में बनाता है 16,720 का लो बनाता है और आपने बाय किया 16,800 के ऊपर, तो आपका 16,720 का स्टॉप लॉस होगा। वो हिट होते ही आपको एग्जिट करना है। अभी हम बात करेंगे बैंक निफ्टी के बारे में। दोस्तों, ये है बैंक निफ्टी का चार्ट, डेली चार्ट। दोस्तों, कल के दिन मैंने आपको बताया था कि डेली चार्ट में एक इवनिंग स्टार पैटर्न बना है, इससे गिरावट आ सकती है। और कल ओपनिंग में गिरावट आई थी और सपोर्ट लिया था बैंक निफ्टी ने 36,250 के लगभग एक सपोर्ट लेके एक बाउंस बैक आया, शॉर्ट कवरिंग आई और इससे इतना ऊपर गया। तो आज के दिन पॉसिबिलिटीज़ है ये 37,200 तक जा सकता है ड्यू टू शॉर्ट कवरिंग। और एफ आई एस ने ज़्यादा लॉन्ग किया है, ऑप्शंस में भी कॉल ऑप्शन बाई किया और पुट ऑप्शंस को सेल किया है। पुट सेल करना यानी कि कॉल कॉल बढ़ेगा, ठीक है, तो मार्केट अप जा सकता है। तो दोस्तों, कल के दिन अगर पैटर्न देखेंगे तो इसको बोलते हैं हम बुलिश एंगल्फिंग पैटर्न, ठीक है। मैं वो बताता हूँ, जब भी कोई कैंडल बनती है, ये रेड क्लोज हुई और नेक्स्ट कैंडल जो पूरा इसको एंगल्फ कर दे, यानी इसके ऊपर पूरा क्लोज हो जाए, इसको बोलते हैं एंगल्फिंग। क्योंकि अब ये ग्रीन एंगल, ग्रीन कैंडल बनी है तो इसको हम बोलेंगे bullish engulfing, bullish engulfing pattern बना है, ठीक है। तो इसमें क्या चांसेस यहाँ से अपसाइड की पॉसिबिलिटीज़ है। तो आज के दिन भी अगर bank Nifty 37,000 level के ऊपर अगर सस्टेन करता है, ओपनिंग पॉसिबिलिटी कि 37,000 के ऊपर ही ओपनिंग हो मोस्ट प्रोबेबिलिटी, थर्टी सेवन थाउज़ेंड के ऊपर अगर सस्टेन करता है बैंक निफ्टी तो आपको बाय करना चाहिए। और एस एल सेम आपका डे लो, जो भी बैंक निफ्टी का डे लो रहेगा वो आपका एस एल रहेगा। और टारगेट्स के लिए thirty seven thousand two hundred last target रहेगा thirty seven thousand three fifty intraday का टारगेट्स है। दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको निफ्टी और बैंक निफ्टी के लेवल्स क्लियर है, कहाँ बाय करना है, क्या एस एल है। कोई भी डाउट्स रहेगा तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। Thank you.